नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है एम डी टी रीडर PUBLICATION। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में सभी युवाओं के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं जो गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं या गवर्नमेंट जॉब का इंतजार कर रहे हैं। तो दोस्तों, NABARD BANK के अंदर जो है ऑफिस अटैंडेंट की एक कह सकते हैं बड़ी तो नहीं लेकिन एक मीडियम साइज़ की भर्ती आ गई, जिसकी योग्यता दसवीं पास है। तो पूरा प्रोसीजर क्या है, कैसे अप्लाई कर सकते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा और कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, स्टार्टिंग डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है, इस वीडियो में डिटेल से आपको सारी चीज़ें बताना जा रहा हूँ। जो भाई बैंक की तैयारी करें या फिर देखिए इसमें ज़्यादा तैयारी की आवश्यकता नहीं है, ऑफिस अटैंडेंट की भर्ती दसवीं पास है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं अगर आप गवर्नमेंट जॉब की लिए इंतज़ार कर रहे हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर दिखा देता हूँ। National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD के अंदर ये भर्ती आई है, रिक्रूटमेंट है for the post of office attendant in subordinate service. <laughs> तो दोस्तों इसमें जो आपकी स्टार्टिंग डेट है वेबसाइट पे फार्म भरने की, आज से आपके फार्म भरने शुरू हो चुके हैं। तो 25 दिसंबर से लेकर 12 जनवरी तक जो है दोस्तों आप इन फार्मों को अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन दोस्तों ये फार्म अप्लाई होंगे, ऑफलाइन ये अप्लाई नहीं होंगे। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए जो लिंक है वो है W W W dot N A B A R D NABARD dot O R G पर जाकर आप जो है फार्म अप्लाई कर सकते हैं। तो 25 दिसंबर 2019 से लेकर 12 दिसंबर, माफ़ कीजिए 25 दिसंबर 2019 से लेकर 12 जनवरी 2020 तक आप ये फार्म अप्लाई कर सकते हैं। फिर रिपीट कर रहा हूँ, 25 दिसंबर 2019 से 12 जनवरी 2020 तक। वेबसाइट आपको बता दी है, ऑनलाइन फार्म भरे जाएंगे। ऑनलाइन एग्जामिनेशन इसमें दोस्तों टेंटेटिव डेट दी है, फरवरी 2020 में आपका इसका टेंटेटिव एग्जाम हो सकता है ऑफिस अटैंडेंट की पोस्ट के लिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों टोटल वैकेंसी कितनी है। दोस्तों आंध्र प्रदेश के लिए एक वैकेंसी, अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश के लिए भी एक है, छत्तीसगढ़ के लिए तीन वैकेंसी हैं, गोवा के लिए एक है, गुजरात के लिए तीन है, HARYANA के युवाओं के लिए पाँच पोस्ट हैं। ये ऐसा नहीं है कि भाई आप HARYANA से तो सिर्फ पाँच के लिए लड़ाई लड़ेंगे, नहीं, आप टोटल पोस्टों के लिए लड़ाई लड़ेंगे। तो प्रेफरेंस है, आप चाहें जिस स्टेट की भर सकते हैं। हिमाचल के लिए एक पोस्ट है, जे एंड के के लिए एक पोस्ट है, कर्नाटका के लिए तीन पोस्ट हैं, कर्नाटका बी I R D Mangaluru के लिए दो पोस्ट हैं, केरला के लिए तीन है, महाराष्ट्र के लिए सबसे ज़्यादा तेईस पोस्ट इसमें दोस्तों हैं, मेघालय के लिए एक है, मिजोरम के लिए एक है, नागालैंड के लिए एक है, माफ़ कीजिए नागालैंड के लिए दो हैं, न्यू दिल्ली के लिए तीन हैं, उड़ीसा के लिए दो हैं, राजस्थान के लिए चार हैं, तेलंगाना के लिए दो हैं, उत्तर प्रदेश के लिए आठ पोस्ट है, उत्तराखंड के लिए दो पोस्ट है, त्रिपुरा के लिए एक पोस्ट है। तो कुल मिलाकर दोस्तों आपकी तिहत्तर वैकेंसी यहाँ पर बनती है, जिसमें से जनरल की अड़तालीस हैं, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ एस सी, एस टी और ओ बी सी की, एस सी के लिए एक है, एस टी के लिए नौ है, ओ बी सी के लिए तेरह है। तो ये पूरा वैकेंसी का सिनेरियो यहाँ पर दोस्तों बनता है। अब आगे हम बात कर लेते हैं कि भाई सिलेक्शन प्रोसेस इसमें क्या रहेगा, एग्जाम कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं वो बता दिया, वैकेंसी कितनी वो बता दिया है, क्वालिफ-, <coughs> क्वालिफिकेशन इसमें क्या रहेगी उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों इसमें क्वालिफिकेशन एसेंशियल या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एक candidate should have pass tenth standard from the concern state UT coming under the state regional office to which he she is applying. तो दोस्तों दसवीं आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन इसमें होनी चाहिए, इसके अलावा कुछ भी यहाँ पर जो है आवश्यकता आपको नहीं है। जिस कैंडिडेट के पास ग्रेजुएशन या हायर क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर are not eligible to apply, वो वो एलिजिबल ही नहीं है फॉर्म अप्लाई करने के लिए। तो दसवीं पास वालों के लिए सुनहरा अवसर यहाँ पर निकल कर दोस्तों सामने आया है। और एज भी दोस्तों इसमें अच्छी खासी है, जनरल कैटेगरी के लिए 18 से 30 साल इसमें दोस्तों एज रखी गई है। क्या 18 से 30 साल इसमें जनरल कैटेगरी के युवाओं के लिए एज रखी गई है। शेड्यूल कास्ट एससी के लिए 5 साल की छूट है, ओबीसी के लिए 3 साल की छूट है। तो बहुत बढ़िया ये भर्ती दोस्तों इसमें आई है। तो लगभग सभी पॉइंट के बारे में मैंने इसमें आपको डिस्कस करके बता दिया है। इसके अलावा भी अगर आपका कोई डाउट है, क्वेरी है इस भर्ती से जुड़ा हुआ, तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जो है बता सकते हैं। ईडब्ल्यूएस वाले युवाओं के लिए अभी एज रिलैक्सेशन का जो प्रोसीजर है वो नहीं चला। बात कर लेते हैं भाई जो प्री और मेन दो इसमें आपके एग्जाम होंगे। प्री का मैं आपको सिलेबस बता देता हूँ। टेस्ट ऑफ रीजनिंग, रीजनिंग के तीस क्वेश्चन आएंगे, तीस मार्क्स रहेंगे। इंग्लिश के तीस क्वेश्चन आएंगे, तीस मार्क्स रहेंगे। जनरल अवेयरनेस के तीस क्वेश्चन आएंगे, तीस मार्क्स रहेंगे। न्यूमेरिकल एबिलिटी के तीस क्वेश्चन आएंगे और तीस ही नंबर रहेंगे। नब्बे मिनट में एक सौ बीस क्वेश्चन आपको करने हैं और एक सौ बीस ही क्वेश्चन जो है नंबर का आपका पेपर होगा। उसके बाद आपका मेन एग्जाम होगा, इसमें आपका डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, डेढ़ सौ मार्क्स होंगे, एक सौ बीस मिनट आपको मिलेंगी। पैंतीस क्वेश्चन इंग्लिश के रहेंगे, जनरल अवेयरनेस के पचास क्वेश्चन रहेंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के पैंतीस रहेंगे, रीजनिंग के आपके पैंतीस रहेंगे, सभी एक एक नंबर का इसमें रहने वाला है। तो दोस्तों इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, ये चीज़ भी आप अपने साथ में मानकर चलें और साथ लेकर चलें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Keep watching, keep supporting your own YouTube channel MD two reader publication. Thank you very much.